Hi guys, welcome back. I am Vivek Singhal from tradingwithvivek.com और आज हमारी वीडियो है प्राइस अर्निंग रेशो को लेकर कि प्राइस अर्निंग रेशो क्या होता है, इसको कैसे कैलकुलेट करते हैं और इसकी स्टार्टिंग कहाँ से हुई थी और आज इसकी क्या इंपॉर्टेंस है आजकल के ट्रेडिंग और इन्वेस्टमेंट में, और कहाँ से इस चीज़ को चेक किया जाए, क्या इसके फिल्टर लगाए जाएं और उसको प्रैक्टिकल वे में कैसे यूज़ करके इससे थोड़े से पैसे कमाए जाएं और किस तरीके से इसको इसके अंदर डीप डाउन जाके चेक किया जाए कि अगर कोई शेयर बहुत हाई प्राइस पर चल रहा है तो वो हाई प्राइस पर भी लेना बनता है या नहीं बनता है और उसके रीजंस क्या हैं। अगर कोई बहुत ज़्यादा सस्ते प्राइस पर चल रहा है तो उसके सस्ते प्राइस पर चलने के रीज़न क्या हैं और किस तरह की कंपनीज हाई प्राइस पर ट्रेड करती हैं। हाई प्राइस का मतलब यहाँ पर प्राइस अर्निंग रेशो से है, हाई प्राइस अर्निंग पर ट्रेड करती हैं, कौन सी लो प्राइस अर्निंग पर ट्रेड करती हैं। तो आगे बढ़ते हैं, ये एक उस पूरी सीरीज का पार्ट है जो हमने एक सीरीज स्टार्ट की हुई है जिसमें जितनी भी एजुकेशन है पॉइंट टू पॉइंट लगातार एबीसीडी से लेकर जेड तक और ये पूरी नर्सरी से लेकर पोस्ट ग्रेजुएशन तक, तो यहाँ पर वन टू वन हम सारे ही कॉन्सेप्ट्स को क्लियर करके आगे बढ़ रहे हैं। थर्सडे एंड फ्राइडे को हमारी ये दो वीडियो आती हैं वीक में, अब तक सेवन वीडियोस आ चुकी हैं, ये आज की वीडियो एट्थ वीडियो है। तो अगर आपको वो बाकी सारी वीडियोस देखनी है तो आप ऊपर यहाँ पर चेक करके देख सकते हो, सबसे लास्ट में भी देख सकते हो और उस प्लेलिस्ट का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूंगा, वहां से भी आप इस चीज को चेक कर सकते हो। तो आगे बढ़ते हैं और प्राइस अर्निंग रेशो होता क्या है उस चीज को हम सिंपली यहाँ पर एक बार टाइप करते हैं गूगल में प्राइस अर्निंग रेशो। तो प्राइस अर्निंग रेशो बेसिकली एक कोरिलेशन है कंपनी के शेयर प्राइस को लेकर अर्निंग से, और इसका फॉर्मूला जो है वो ये है PE ratio equal to share price divided by earning per share. तो यहाँ पर शेयर प्राइस का मतलब क्या है? शेयर प्राइस का मतलब है जो मार्केट प्राइस होता है, और अर्निंग पर शेयर का मतलब क्या है? अर्निंग पर शेयर मींस जितना हमारा नेट प्रॉफिट है, नेट प्रॉफिट को टोटल नंबर ऑफ शेयर से अगर हम डिवाइड करेंगे तो प्राइस अर्निंग रेशो आ जाता है। अब ये चीज यहाँ पर स्क्रीनर डॉट इन पर हमें हमें सीधी सीधी रेडली अवेलेबल हो जाती है, इसके लिए अलग से कुछ खास नहीं करना होता। जैसे मैंने टीसीएस को यहाँ पर चेक किया तो टीसीएस का यहाँ पर निकल कर आ गया प्राइस अर्निंग रेशो 36.60, ये हमारा कैलकुलेट होकर आ गया। अब इसका एक्चुअल में मीनिंग क्या है? मीनिंग इसका ये है कि अगर कंपनी सेम प्रॉफिट हर साल कमाती रहे लगातार तो 36 इयर्स लगेंगे कंपनी को, मींस इन्वेस्टर को अपना सारा पैसा वापस लेने में प्रॉफिट के रूप में। मतलब क्या हुआ इसका? <clears throat> इसका मतलब यहाँ पर यह है, हम यहाँ पर अर्निंग पर शेयर एक बार देखते हैं और यहाँ पर निकल कर आ जाएगा ईपीएस। ईपीएस मैंने यहाँ पर डाला, ये ऐड हो गया, तो ईपीएस यहाँ पर अर्निंग पर शेयर 83.20 है। 83.20 कैसे आया? ये हमारा ट्रेलिंग ट्वेल्व मंथ से आया होगा। यहाँ पर जो हमारा नेट प्रॉफिट है that is three one two three three, thirty one thousand two thirty three हमारा नेट प्रॉफिट है। इसको टोटल नंबर ऑफ शेयर से अगर हम डिवाइड करें 370 से तो हमारा अर्निंग पर शेयर यहाँ पर 83.2 आ जाता है।
अब हमारा जो प्राइस है करंट में, वो प्राइस कितना है? प्राइस है 3188 और अगर 3188 को ईपीएस से डिवाइड करें तो हमारा प्राइस अर्निंग रेशो आ जाता है 36.6। तो यहाँ पर प्राइस अर्निंग रेशो इतना आ जाता है, जैसे मैंने कहा कि अगर ये करंट इतना ही प्रॉफिट कमाते रहें तो यानी कि जो कंपनी है, जो इन्वेस्टर है, इन्वेस्टर को 36.6 इयर्स लगेंगे अपना सारा पैसा वापस लेने में प्रॉफिट के रूप में। किस तरीके से मैं कह रहा हूं, अब जब हम एक शेयर का इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं 3188 और यहाँ पर एक शेयर के ऊपर अर्निंग है 83, तो 83, 83, 83, 83 इस तरीके से करते हुए अगर हमें सारा हमें प्रॉफिट होता है तो इतना प्रॉफिट होने में कितना टाइम लगेगा? जो हमारा करंट प्राइस है ये लगेंगे 36 इयर्स। अब इसका मतलब ये नहीं है कि यार ये तो हमारा हर चीज से कम हो गया, ये तो बिल्कुल ही बेकार हो गया, इससे तो ज्यादा हमें प्रॉफिट बैंक में मिल जाता है, बैंक में भी हमारे इससे जल्दी फिक्स्ड डिपॉजिट में पैसे इंक्रीज हो जाते हैं। वहां में और यहाँ में जो मेन डिफरेंस है मैं आपको वो बताता हूँ। वहां पर हमारा इंटरेस्ट रहता है सेम, वो हमें सेम ही इंटरेस्ट मिलता रहता है, लेकिन यहाँ पर जो अर्निंग पर शेयर है वो लगातार इंक्रीज होते रहता है। वो लगातार इंक्रीज कैसे होता है? अगर हम यहाँ पर नीचे जाएं तो अब से करीब करीब 2009 में जो अर्निंग पर शेयर था ईपीएस, वो यहाँ पर लिखा हुआ आ रहा है, वो 13.43 था, जो लगातार बढ़ते बढ़ते यहाँ पर 86 हो गया है। यानी कि यहाँ से हमारा यहाँ तक बढ़ते बढ़ते ये 6-7 गुना हो गया है। और अगर 6-7 गुना हमारा होता है तो उस हिसाब से जो हमारा पैसा है वापस आने का उसकी स्पीड बहुत ज्यादा हो जाती है और उसमें 36 इयर्स नहीं लगते। तो जब ये चीजें सस्ती होती हैं या महंगी होती हैं, जो कम पीई पर चल रहा होता है या ज्यादा पीई पर चल रहा होता है, तो उन सब चीजों को समझने से पहले हमें यहाँ पर इस चीज को ध्यान में रख लेना चाहिए कि जो अर्निंग पर शेयर है वो इंक्रीज हो रहा है या नहीं हो रहा है। अगर ये इंक्रीज हो रहा है तो वो 36 इयर्स नहीं लगेंगे। कैसे लगेंगे? क्योंकि जो अभी अर्निंग पर शेयर हमारा 86 है, अगर वो सेम स्पीड से बढ़ता रहे और अगले 5 साल में या अगर अगले 10 साल में ये 5 गुना या 6 गुना हो जाए, तो अगर 6 गुना हो जाता है तो ये 500 रुपए का अर्निंग पर शेयर हो जाएगा। और अगर 500 रुपए का अर्निंग पर शेयर होता है तो ये कितने साल लगेंगे? 4-5 साल के हिसाब से बैठ जाता है, उस हिसाब से आगे चल के। तो बेसिकली होता क्या है कि अच्छी कंपनीज 30-35 के पीई तक पहुंच जाती हैं, 20 के पीई पर भी रहती हैं, 25 के पीई पर रहती हैं। तो पीई के बेस पर एक्चुअल में ट्रेड करना थोड़ा सा मुश्किल होता है। तो आ, इसका जो जो स्टार्टिंग हुई थी वो कहाँ से हुई थी? वो स्टार्टिंग हुई थी बेसिकली अमेरिका में, जब पुराने टाइम पर इंडस्ट्रियलाइजेशन स्टार्ट हुआ था, अब से करीब 60 70 80 साल पहले, और स्टील फैक्ट्रीज थी और कारों की फैक्ट्रीज थी। तो जैसे स्टील फैक्ट्री थी, तो स्टील फैक्ट्री में एक पर्टिकुलर कैपेसिटी के बेस पर हमारा उन्होंने फैक्ट्री लगाई और सपोज उन्होंने फैक्ट्री 100 करोड़ की लगाई और 100 करोड़ की फैक्ट्री लगाकर सपोज उनको दस करोड़ का नेट प्रॉफिट होना शुरू हुआ एक साल में। तो हमारा अगर 10-10 करोड़ करके हम सारा पैसा कमाए और 100 करोड़ की फैक्ट्री है तो यानी कि 10 साल में हमारा सारा पैसा वापस आ जाएगा, तो उसको पे बैक पीरियड भी कहते हैं। तो 10 साल में पूरा आ जाएगा तो हमारा प्राइस अर्निंग रेशियो हो गया 10। अब वहां पर क्या था कि एक फैक्ट्री की कैपेसिटी जितनी लग गई उतनी लग गई और जितना प्रॉफिट आता था उसको डिविडेंड के रूप में वापस ले लिया जाता था मेजोरिटी ऑफ केसेस में। तो उसको 10 साल ही लगते थे। उसका जो नेट प्रॉफिट है ऐसा नहीं होता था कि पहले साल में 10 करोड़, फिर फिर 12 करोड़, फिर 13, फिर 14, फिर 18, फिर 20, फिर 22, फिर 25, फिर 50, ऐसे नहीं होता था। इस तरह की जो चीजें होती हैं वो टेक्नोलॉजी फर्म में ज्यादा होती हैं और वो फैक्ट्रीज के केस में कम होती है। फैक्ट्रीज के केस में हमें क्या करना होता है, या तो बहुत बड़ा ब्रांड हो या आउटसोर्सिंग कर सकें। जो टिपिकल बहुत बड़ी कैपिटल इंटेंसिव कंपनीज हैं उनमें इतनी हाई ग्रोथ लेकर आना उतना आसान नहीं होता। तो वो उस टाइम पर इस तरीके से हुआ था और इसीलिए ये कहा जाता था कि जितना कम PE ratio होगा उतना कम हमें इसमें पैसा मतलब उतना अच्छा होगा इन्वेस्टमेंट के लिए, जितना कम पीई होगा यानी कि उतने कम टाइम में हमारे पास हमारा पैसा वापस आ जाएगा। लेकिन आजकल का टाइम ऐसा नहीं है। इसी को अगर हम एक एग्जाम्पल के तरीके से देखें, अगर टाटा स्टील की बात करें तो टाटा स्टील में हम अर्निंग पर शेयर की अगर बात करें तो किस स्पीड से ग्रोथ हुई है एक बार वो देख लेते हैं। यहां पर 58 का पी था, सॉरी ईपीएस था, अर्निंग पर शेयर 58 का था 2009 में। उसके बाद में माइनस हो गया, फिर प्लस हो गया, फिर माइनस, फिर माइनस, फिर प्लस, फिर माइनस, फिर माइनस, माइनस, फिर प्लस, फिर माइनस, माइनस, माइनस। तो यहां पर कोई कंसिस्टेंसी है ही नहीं। आप देखो पिछले 12 साल में स्टील, टाटा स्टील के ईपीएस में, अर्निंग पर शेयर में कोई भी बढ़ोतरी नहीं हुई। कभी प्रॉफिट आता है, कभी लॉस आता है, कभी प्रॉफिट आता है, कभी लॉस आता है। तो इस तरह की कंपनीज हाई पीई पर ट्रेड कर ही नहीं सकती। और यहां तो पीई निकल कर ही नहीं आएगा, क्योंकि पीई का फॉर्मूला क्या है? पीई का फॉर्मूला है share price divided by earning per share. अब जब अर्निंग ही नहीं है, नुकसान है, तो वो वहां पर कैलकुलेट करके भी नहीं दिखाता। तो इस चीज को ऐसे समझने की जरूरत है। मैं आपको एक और एग्जांपल देता हूं जो आपको ये अच्छे से समझ में आया कि आएगा कि हमें किस तरीके से प्राइस अर्निंग रेशियो को एनालाइज करना चाहिए। उसको एनालाइज करने के लिए अगर आप करंट में देखोगे तो पेज इंडस्ट्रीज है, पेज इंडस्ट्रीज का कितना प्राइस अर्निंग रेशियो दिखा रहा है, 174। इसका मतलब ये हुआ कि अगर जितना प्रॉफिट आज की डेट में आ रहा है अगर उतना ही सिर्फ प्रॉफिट आता रहे तो 174 ईयर्स लगेंगे इस प्राइस को वापस लाने, अपने जितना पैसा लगाया उसको कमाने में। यानी कि करंट प्राइस कितना है, 29,585 एक शेयर का, और एक शेयर पर अर्निंग कितना है 170। तो ये तो बहुत ही अजीब सी बात है, मतलब इतने हाई पीई पर ये कैसे रह सकता है और उसके बाद में नीचे जाएगा या ऊपर जाएगा। तो इसको समझने का क्या तरीका है मैं आपको बताता हूं।
अभी पेंडेमिक के टाइम पर क्या हुआ है कि काफी जो रिजल्ट्स हैं वो माइनस में भी आए हैं और वो प्लस में नहीं आए हैं। अब अगर हम इसके अर्निंग पर शेयर की ग्रोथ देखें तो आप ये देखोगे 28, 35, 52, 80, 100, 137, 175, 207, 238, 311, 353, यानी कि मार्च 2019 तक इसका जो अर्निंग पर शेयर है वो 12 टाइम्स हो गया है, सिर्फ और सिर्फ 10 इयर्स में 12 टाइम्स, यानी कि अगले 12 सालों में ये कितना हो सकता है। यहां से अगर फर्दर 12 टाइम्स की बात करें तो ये हमारा ऑलमोस्ट 4000 हो जाएगा, फोर, 4000 का ईपीएस हो जाएगा अर्निंग पर शेयर अगर वो सेम ग्रोथ को मेंटेन करते हैं। अभी क्या हुआ कि 2020 में जो मार्च क्वार्टर था वो पेंडेमिक के दौरान का क्वार्टर था, उसके बाद के जो क्वार्टर्स थे तीनों क्वार्टर वो पेंडेमिक के क्वार्टर्स थे, तो हमारा वो वाला रिदम नहीं बना है। लेकिन वापस से जब ये हाई ग्रोथ पर वापस से मोमेंटम चलेगा तो अगर 10 साल बाद की बात करें तो सिर्फ ये अगर 4000 हमारा 5000 का अगर ईपीएस हो जाता है जो सॉरी हाँ ये हमारा अगर यहाँ पे चार पांच हजार का ईपीएस हो जाता है जो अभी 353 है, तो 5000 के ईपीएस के हिसाब से ये कितने के पीई पर बैठता है? ये बैठता है सिर्फ 6 के पीई पर, यानी कि अगर इसको 30,000 के प्राइस को अगर 10 साल बाद जो आ, इनका ईपीएस होगा अगर उससे डिवाइड करें तो सिर्फ 6 का ईपी 6 का PE ratio निकल के आता है, जो यहाँ पर 174 नजर आ रहा है। तो जो ग्रोथ है ये जो 174 है ये किस लिए है? ये इसलिए है क्योंकि यहाँ पर पेंडेमिक के दौरान यहाँ पर माइनस में भी आए हैं रिजल्ट्स और अच्छे रिजल्ट्स नहीं आए हैं। आप एक चीज यहाँ पर समझो, जो बड़ा आसान सा तरीका है कि अगर ये वापस से पुरानी ग्रोथ को मोमेंटम को ले आते हैं और अगले दो सालों में अगर हमारा यहाँ पर अर्निंग पर शेयर जो इनका 353 था उसको अगर 500 भी कर लेते हैं, यानी कि दो साल में अगर ग्रोथ भी ले आते हैं 500 भी कर लेते हैं और 500 से अगर हम 29,000 को डिवाइड करते हैं यानी कि 30,000 को डिवाइड करते हैं तो भी ये 60 का पीई आता है, यानी कि with in one and half a year ये 174 का जो पीई नजर आ रहा है ना ये सिर्फ 60 का पीई रह जाएगा। तो PE ratio को जब भी कैलकुलेट करें करंट सिचुएशन को हमेशा ध्यान में रखें, इसको इसके बेस पे एक्चुअल में ट्रेड करना उतना आसान नहीं है, लेकिन आसान होता है अगर इस चीज को ध्यान से समझा जाए। अगर आपको याद हो मैंने कुछ टाइम पहले एक वीडियो बनाई थी मोतीलाल ओसवाल फाइनेंशियल सर्विसेज के को लेकर, जिसका प्राइस अर्निंग रेशो अभी 15 दिखा रहा है, यानी कि 15 साल लगेंगे इसके हिसाब से चीजें वापस आने में। आ, अपना 636 का करंट प्राइस है और जो अर्निंग पर शेयर है पिछले 12 महीने का वो 37 है, तो इसके हिसाब से 15 साल बैठते हैं। लेकिन 15 साल ये एक्चुअल में 15 साल नहीं है क्योंकि इसमें पेंडेमिक का भी टाइम मौजूद है। अगर इसको आप यहां पर देखो कि अर्निंग पर शेयर जो इनका 42 होता था पेंडेमिक के बाद जब ये वापस से ठीक होकर 45, 40 और ये ऐसा नहीं है कि यहाँ पर कंसिस्टेंटली ग्रोथ नहीं रही है, यहाँ से ये सिक्स रुपीज से इंक्रीज होते होते फोर्टी टू तक गया। और जो ये फाइनेंशियल सर्विस कंपनीज हैं, खासतौर से जो मार्केट से जिनकी परफॉर्मेंस लिंक रहती है, इनके पोर्टफोलियो मैनेजमेंट सर्विस है, इनके म्यूचुअल फंड्स हैं, इनके ऑल्टरनेटिव इन्वेस्टमेंट फंड हैं, इनका मार्केट से लिंक होता है। जब मार्केट ऑल टाइम हाई पर होती है तो इनकी फीस भी ऑल टाइम हाई पर पहुंच जाती है और उसके बाद में इनके नेट प्रॉफिट भी ऑल टाइम हाई पर होते हैं। तो मैं ये मानकर चल रहा हूं कि अगर इनका फिफ्टी रुपीज का अर्निंग पर शेयर आता है तो करंट के हिसाब से फिफ्टी रुपीज से डिवाइड करके ये सिर्फ और सिर्फ ट्वेल्व का बैठता है। तो इस तरीके से हमें कैलकुलेट करके देखना चाहिए। और ये ट्वेल्व का भी अगर आप एक चीज देखो कि अगर अगले दस बारह सालों में ये फोर्टी के बदले अगर ये चार सौ रुपए का होता है तो चार सौ रुपये अगर पहुंच जाता है अर्निंग पर शेयर, जो कि पहुंच, ये यहाँ पर जब कंसिस्टेंटली ग्रोथ आती है ना तो ये चीजें बनती हैं, क्योंकि यहाँ पर रेवेन्यू की भी ग्रोथ है और उसके बाद में इंडियन मार्केट ने अभी बहुत ग्रो करना है। अगर चार सौ रुपए का ईपीएस होता है, अर्निंग पर शेयर होता है, तो ये सिर्फ और सिर्फ वन पॉइंट फाइव के PE ratio पर बैठता है दस साल बाद से। उस टाइम पर अगर ये दस दस या बारह के पीई पर भी हुआ तो यहां से वो ग्रोथ नजर आती है कि दस साल में दस बारह गुना हो सकता है। तो प्राइस अर्निंग रेशियो को हमें इस तरीके से यहां पर कैलकुलेट करना चाहिए कि कितना एक्सपेक्टेड रिटर्न है और कितना आने की उम्मीद है। इसका सबसे सिंपल तरीका मैं आपको बताता हूं, जो करंट क्वार्टर का नेट प्रॉफिट होता है ना उसको चार से मल्टीप्लाई करो, या फिर जो करंट क्वार्टर का अर्निंग पर शेयर है उसको फोर से मल्टीप्लाई करो, यानी कि आने वाले टाइम में जो अगले एक साल का नेट प्रॉफिट होगा वो उतना होगा और अर्निंग पर शेयर उतना होगा। तो ट्वेंटी टू का अगर यहां पर है एक क्वार्टर का अर्निंग पर शेयर हमारा 22 है तो ये हमारा 88 आता है अगले चार महीने का, अगले चार, चार क्वार्टर का। और 88 से अगर इसको हम डिवाइड करें तो ये 7 का पीई आता है, 7 मींस ओनली 7 का पीई आता है। तो यहां पर जो 15 नजर आ रहा है ना, ये सिर्फ 7 का रह जाएगा। अभी ये 15 नजर क्यों आ रहा है? क्योंकि पेंडेमिक के दौरान जो क्वार्टर था उसमें ये मार्च क्वार्टर अभी है, पिछले चार क्वार्टर का, ये यहां पर माइनस के 254 नजर आ रहा है, माइनस का ईपीएस नजर आ रहा है 17 का। होगा क्या, जैसे ही अगले क्वार्टर का रिजल्ट आएगा और वो अगर 22 के आसपास ही आता है तो क्या होगा, ये क्वार्टर तो निकल जाएगा और 22 वाला ऐड हो जाएगा, 22, 22, 20 एंड 11। उसके बाद जब ये बैठेगा ना नब्बे रुपए, नाइंटी रुपये या एटी रुपीज के आसपास का जो ये ईपीएस बैठेगा, तो ये सडनली यहां पर बहुत छोटा सा नजर आएगा और ये फिर यहां से ग्रोथ करने के चांसेस यहां से सीधे सीधे नजर आएंगे। तो प्राइस अर्निंग रेशियो को इस तरह से देखना, अगर ज्यादा नजर आ रहा है तो आपको कैलकुलेट करना है, रीजन देखना है कि वो ज्यादा क्यों है और उसको कम कैसे किया जा सकता है। पेज इंडस्ट्रीज का भी अगर हम सेम एग्जाम्पल लें, अगर करंट क्वार्टर के अभी इसके रिजल्ट्स नहीं आए, लेकिन अगर आते और जब आएंगे तब हम उसको एक बार फिर से रिव्यू कर लेंगे। अगर इसका 150 करोड़, 150 का अगर ये आता है ना नेट प्रॉफिट, और ये सपोज यहाँ पर 150 का अर्निंग पर शेयर आता है तो 600 बैठता है, और 600 के हिसाब से यानी कि आ, 150 पर क्वार्टर का ईपीएस अगर फोर क्वार्टर का सेम आया तो 600, 600 से अगर इस 30,000 को डिवाइड करते हैं तो 50 का हमारा PE ratio आता है, यानी कि एक बार अगले चार क्वार्टर के रिजल्ट आ जाएं तो ये 50 पहुंच जाएगा, 170 फोर से करंट प्राइस के हिसाब से। तो ये इतनी महंगी इतनी सस्ती हमें फ्यूचर ग्रोथ को ध्यान में रख के देखना होता है। जिन कंपनीज में ग्रोथ नहीं होती उन कंपनीज के जो प्राइस अर्निंग रेशो होते हैं वो कम होते हैं। इसके बाद में आपको एक चीज और बताना चाहता हूं, वो ये है कि इसको हम स्क्रीनर पर जाकर आ, कैसे सर्च कर सकते हैं। तो स्क्रीनर पर जाएंगे, स्क्रीन पर जाएंगे, यहाँ पर क्लिक करके उसके बाद में क्रिएट न्यू स्क्रीन करेंगे और यहाँ पर PE ratio हम देखेंगे एक बार, प्राइस टू अर्निंग रेशो। आ, ये हमारा एक मिनट पूरा यहाँ पर टाइप कर लेते हैं तभी ये लेकर आएगा। प्राइस टू अर्निंग रेशो हमारा आ गया और हमने यहाँ पर एंटर किया। उसके बाद में हमने इसको लेस किया और टेन किया, यानी कि टेन से कम वाले जितने प्राइस टू अर्निंग रेशो वाले हैं वो यहाँ पर मैंने रन की क्वेरी ये आ गई। उसके बाद में मार्केट कैप से इसको सॉर्ट किया तो ये निकल कर आ गया। यानी कि ये वो सारी कंपनीज हैं जो दस से भी कम के प्राइस अर्निंग रेशो पर अवेलेबल हैं। अब पॉइंट ये आता है कि ये सस्ती हैं तो सस्ती हैं तो क्यों हैं? अर्निंग ओएनजीसी हमारा जो इतने सस्ते सेवन के पीई पर ट्रेड कर रहा है तो क्यों कर रहा है? एचपीसीएल इतने सस्ते पर ट्रेड कर रहा है तो क्यों कर रहा है? और कोल इंडिया कर रहा है तो क्यों कर रहा है? अगर कोल इंडिया का एग्जाम्पल लें कि ये सिर्फ 6.52 के प्राइस अर्निंग रेशो पर है, जबकि इसके कंपैरिजन में जो हिंदुस्तान यूनिलीवर है, टीसीएस है, वो 30 प्लस के पीई पर रहते हैं, ये 6 के पीई पर है, तो ऐसा क्यों है? देखो इसका मैं आपको रीजन बताता हूं। आप अगर इसके चार, इसके अगर डिटेल में जाओगे, हम इसके कोल इंडिया के डिटेल में जाते हैं और अगर इसकी परफॉर्मेंस चेक करते हैं कि इनका ईपीएस पिछले कुछ सालों में कितना इंक्रीज हुआ है, तो मैं आपको दिखाता हूं। ये ये आपका अर्निंग पर शेयर अगर देखोगे तो अगर 2012 से लेकर अब तक की फिगर आप देखते हो तो यानी कि जितना इनका अर्निंग पर शेयर 2012 में था उतना ही 2021 में है, कोई ग्रोथ नहीं है। जबकि टीसीएस का हमने देखा 6-7 गुना हो गया। अगर आप एचडीएफसी बैंक का देखोगे तो वो भी 6-7 गुना हुआ है, हो सकता है 10 गुना हुआ हो, और ये हमारा फ्लैट है। तो यहाँ पर कोई ग्रोथ नहीं है, इसलिए इनके प्राइस अर्निंग रेशो कम है। अगर एचडीएफसी बैंक की बात करें हम लोग तो उसका एक बार इस परफॉर्मेंस को देखें कि इनके ईपीएस कितने इंक्रीज हुए हैं, तो आप देखोगे 2012 से हमने काउंट किया था, 2012 में 11 रुपए था और अभी 55 रुपए है, 55 है 11 से, यानी कि 5 टाइम्स हो गया earning per share, earning per share. तो जब अर्निंग पर शेयर में ग्रोथ आती है ना तभी हाई पीई सस्टेन कर सकता है। अगर अर्निंग पर शेयर में कोई ग्रोथ नहीं है तो हाई PE ratio पर सस्टेन कर ही नहीं सकता। तो नेक्स्ट टाइम जब भी आप किसी कंपनी को लो PE ratio के बेस पर परचेज करने का सोचो तो उसमें यहां पर ग्रोथ साथ में देख लेना। अगर यहां पर ग्रोथ नहीं है तो वो उसी के लायक है। बिलीव मी, कॉर्पोरेट लाइफ में भी जो लोग समझदारी से काम नहीं करते, जो लोग परफॉर्मेंस नहीं दिखा पाते, परफॉर्मेंस नहीं दिखाने का रीजन कुछ भी हो उस बात को साइड में रखते हैं, जो परफॉर्मेंस नहीं दिखा पाते वही लोग थोड़े से नीचे लेवल पर रुक जाते हैं, और जो परफॉर्मेंस दिखाते हैं और बाकी जो मैंडेटरी रिक्वायरमेंट होती है कॉर्पोरेट लाइफ में आगे बढ़ने की, यानी कि एक पॉजिटिव माहौल बना के सबको साथ में लेके अपना, अगर पॉलिटिक्स भी है तो पॉलिटिक्स में आगे बढ़ के, because वो एक इंपॉर्टेंट हमारे अंदर कैरेक्टरिस्टिक होना चाहिए अगर कॉर्पोरेट लाइफ में भी आगे बढ़ना है तो वो परफॉर्मेंस जो दिखाता है वही आगे बढ़ता है। यहाँ पर भी सेम है, जो परफॉर्मेंस दिखाएगा वो आगे बढ़ेगा। अब ये फाइव टाइम्स हुआ है तो इसीलिए इसका PE ratio कितना है, 28 है। अगर ये सेम रीजन सेम होता ना तो इसका PE ratio भी उतना ही कम होता। अगर इस चीज को चेक करना है तो जैसे कर्नाटका बैंक है, आप उसको चेक करो, ये कितने के पीई पर चल रहा है, फोर के पीई पर चल रहा है। फोर के पीई पर क्यों चल रहा है? क्योंकि अगर इसका आप अर्निंग पर शेयर देखोगे तो पिछले चार पांच साल में कुछ भी इंक्रीज नहीं हुआ, उससे पहले ये इंक्रीज हुआ था। तो जहां पर मैं ये चीज बा, ये बात कर रहा हूं कि अभी क्योंकि ये almost highest ever earning per share है और सिर्फ चार के पीई पर चल रहा है और इसकी बुक वैल्यू 192 है और करंट प्राइस सिर्फ 66 है, तो यहां पर ये अच्छी चीज बाई चांस निकल कर आ गई है। और अगर इसके रिजल्ट भी देखोगे ना तो 135 का नेट प्रॉफिट है, इसका करंट क्वार्टर का जो हाईएस्ट एवर है, और उसमें जो इनकी रेवेन्यू है वो हाईएस्ट एवर नहीं है लेकिन बहुत ज्यादा कम भी नहीं है। तो यहाँ पर परफॉर्मेंस इनकी इंक्रीज हुई है और जो ग्रोस एनपीए है वो इनका लगातार कम हुआ है, फाइव परसेंट से कम होते होते थ्री पॉइंट वन सिक्स परसेंट रह गया है, और जो इनका नेट एनपीए है वो थ्री पॉइंट सेवन फाइव परसेंट से कम होते होते वन पॉइंट सेवन फोर परसेंट रह गया है। तो बैलेंस शीट इंप्रूव हुई है और नेट प्रॉफिट इंक्रीज हुआ है, बहुत सस्ते प्राइस पर चल रहा है और आगे चल के शायद और अच्छा होने की उम्मीद हो। इसका एक बार चार्ट पैटर्न भी देख लेते हैं, जब हमने इसको एक बार ओपन कर ही लिया है। थोड़ी सी वीडियो लंबी हो गई है लेकिन कोई बात नहीं, अगर चीजें अच्छी चल रही है तो चलने दो। देखो ये पहले से ही मैंने लगा कर रखा हुआ है, तो यहाँ पर यहाँ से ब्रेकआउट के बाद में जो मेरा टारगेट था 73, वहां तो ये पहुंचने वाला है, लेकिन अभी इसमें बहुत गुंजाइश बाकी है। ये आ, आप अगर ये अच्छी चीजें चली तो बहुत ऊपर जा सकते हैं, लेकिन करंट प्राइस पे यहाँ मेरा लेने का मन नहीं होगा। उसका सिंपल सा रीजन है क्योंकि यहाँ ये रेसिस्टेंस के पास पहुंच चुका है, तो टेक्निकल चार्ट के हिसाब से रेसिस्टेंस के पास पहुंच गया, लेकिन अगर कोई लॉन्ग टर्म के हिसाब से देखना चाहता है तो मेरे हिसाब से यहाँ पर बहुत वैल्यू अवेलेबल है। वैल्यू अवेलेबल सिंपल से दो रीजन से है, एक तो इसकी बुक वैल्यू से काफी नीचे ट्रेड कर रहा है, बुक वैल्यू 192 है और ट्रेड कर रहा है 66 पर, और दूसरा प्राइस अर्निंग रेशियो 4.28 है, और यहां पर ओवरऑल कहीं ना कहीं थोड़ी बहुत ग्रोथ है। ऐसी बात नहीं है कि इसमें बिल्कुल भी ग्रोथ नहीं आई। जो अर्निंग पर शेयर था मार्च 2010 में, उसके बाद में यहाँ पर ग्रोथ आई है और 5 से लेकर 6 हुआ, 6 से 7, 11, 10, फिर 14, 13, 14, यहाँ पर ये मिक्स हुआ, फिर जो इनके एनपीएस थे उनका इंपैक्ट आया, लेकिन फिर से ये highest ever price earning ratio पर पहुंच गए हैं ट्रेलिंग 12 मंथ्स के बेस पर। तो आज की वीडियो में इतना ही, और कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ ठीक 5 बजे शाम को, जैसे कि हम डेली शाम को एक 5 बजे वीडियो लेकर आते हैं। सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेना, और जो इस सीरीज की सारी वीडियोज हैं, जो फ्री एजुकेशन ये चल रही है, इसको देखना नहीं भूलना। ये एट्थ वीडियो है, सेवन वीडियोस ऑलरेडी पहले आ चुकी हैं, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहा हूं, वहां जाकर क्लिक करके देख लेना। तब तक के लिए मजे करना।